नमस्कार आज हम देखेंगे कक्सा नौँ हिंदी मिडियम का जो हिंदी विशय है क्षितिच भाग एक उनमें से हम आज सात्वा पाट देखेंगे जिसको लिखा है महादेवी वर्माने और पाट का नाम है मेरे बच्पन के दिन तो सबसे पहले हम महादेवी वर्मा का परिचय देखेंगे महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 में उत्तर प्रदेश के परुखाबाद सहर में हुआ था उनकी सिक्सा दिक्सा प्रयाग में हुई प्रयाग महिला विद्या पिठ में प्राचारिय पत पर लंबे समय तक कार्या करत उन्होंने लड़कियों की सिक्सा के लिए काफी प्रयत्न के सन 1907 में उनका देहान हो गया महादेवी जी छायावात के प्रमुक कवियों में से एक थी नीहार रस्मी निर्चा यामा दिप सिखा उनके प्रमुक कविय संग्र है कविता के साथ साथ उन्होंने ससक्त गध्य भी लिखी है जिन में रेखा चित्र तथा संस्मरान प्रमुख है अतित के चल चित्र स्पूति की रेखाय पत के साथी सुंखला की कडिया उनकी महत्वपून गद्य रचनाये है महादेवी वर्मा को साहित्य एक अदमी एवं ग्यान्पिट को रसकार से सन्मानित किया गया भारत सरकार ने उन्हें पद्मभूसन से अलुंकुरित किया है महादेवी वर्मा की साहित्य साधना के पिछे एको राचादी के आंदोलन की प्रेना है तो दूसरी ओर भारत्य समाज मिस्त्री जेवन की वास्तविक स्तिति का बोध भी है हिंदी गध्य साहित्य में संस्मरण एवं रेखा चित्र को बुलंदियों तक पहुचाने का स्त्रे महादेवी ची को है उनके संस्मरण और रेखा चित्रों में सोसित पिडित लोगों के प्रती ही नहीं बलकि पशुपक्षियों के लिए भी आत्मियता एवं अक्षय करूना प्रकट हुई है उनकी भासा सेली सरल एवं स्पस्ट है तथा सब्द चयल प्रभाव कून और चित्रात्मक है तो यहां पर हम देखेंगे कि मेरे बचपन के दिन में महादेवी जी ने अपने जो बचपन के दिन थे उन्होंने स्नूती के सहारे यहां पर लिखा है तो हम वह देखेंगे कि मेरे बचपन के दिन में महादेवी जी ने अपने बचपन के उन दिनों को स्नूती के सहारे लिखा है जब वे विद्यालई में पढ़ रही थी कि यहाँ पर उन्होंने क्या लिखा है कि वो जब बचपन में विद्यालई में पढ़ने गई थी तो उसको याद करके उन्होंने यहाँ पर लिखा है पाठिनों चात्रावास के जीवन और स्वतंत्रता अंदोलन के प्रसंगों का बहुत ही सजीव चित्रान क्या है कि उन्होंने विद्याले में उनकी जो सह पाठिन थी उनके बारे में और चात्रावास के जीवन के बारे में और स्वतंत्रता अंदोलन के प्रसंगों को भी उन इत्रसा आकर्शन होता है, कभी-कभी लगता है जैसे सपने में सब देखा होगा, परिस्तितिया बहुत बदल चारती है कि अगर हम भी अभी चाहें कि हमारे बज़पन के दिन ऐसे थे, हम ऐसा करते थे, यह समें भी अगर अभी हम भी याद करेंगे, तो वो हमें बहुत ही अच्छा लगेगा और कभी-कभी तो ऐसा लगता है हमारे बजपन के बारे में हम सोचते हैं तो मानो ये सब एक सपना था और अब वो चला गया और उससे उसके बाद हमारे बजपन के बार तो अभी परिश्टिति अभी कैसी हो गई है बहुत ही बदल अपने परिवार में में कई पीडियों के बाद उत्पन हुई लड़कियों का जन्मा उनके परिवार में नहीं हुआ था मेरे परिवार में प्राया 200 वर्ष तक कोई लड़की थी ही नहीं कि लेखिका के परिवार में 200 वर्ष तक किसी लड़की का जन्मा नहीं हुआ था सुना है उसके पहले लड़कियों को पेदा होते ही परमधाम भेज देते थे कि उन्होंने यह सुना था कि पहले लोग लड़किया पेदा होती थी तो उन्हें पेदा होते ही क्या करते थे परमधाम भेज देते थे यानि उन्हें मात देते थे फिर मेरे बाबा ने बहुत दुर्गा पूचा कि हमारी कुल देवी दुर्गा थी, मैं उत्पन हुई तो मेरी बड़ी खातिर हुई और मुझे वह सब नहीं सहना पड़ा जो अन्य लड़कियों को सहना पड़ता है कि उनके परिवार में 200 वर्ष तक कोई लड़की पेदा नहीं हुई थी तो बहुत मन्नतों के बाद पूचा के बाद इलिखिका का जन्म होता है उनके परिवार में तो उनके बहुत खातिरदारी होती थी हुई थी और अन्य लड़कियों को सेहना पड़ता है वो सब उन्हें नहीं सेहना पड़ा परिवार में बाबा फार्सी और उर्दू चानते थे पिता ने अंग्रेजी पड़ी थी हिंदी का कोई वातावराण नहीं था परिवार में उनके जो बाबा थे वो फार्सी और उर्दू भासा जानते थे और पिताजी ने अंग्रेजी पड़ी थी और हिंदी का तो कोई वातावरण ही नहीं था मेरी माता चबलपूर से आई तब वे अपने साथ हिंदी लाई उनकी माता चबलपूर से थी तो वो जब उस घर में आये थी तब वो हिंदी उनके साथ हिंदी बासा वो चानती थी वे पुचा पाठ भी बहुत करती थी पहले पहल उन्होंने मुझको पंच तंत्र पढ़ना सिखाया, उनकी माता को हिंदी आती थी, और उनकी जो माता है वो पुझा पाट भी बहुत करती थी, और पहले पहले उन्होंने लेखिका को पंच तंत्र पढ़ना सिखाया, बाबा कहते थे इसको हम विदूसी बनाएंग मेरे संबंद में उनका विचार बहुत उचा रहा इसलिए पंचतंत्र भी पढ़ा मैंने संस्कृत भी पढ़ी ये अवस्य चाहते थे कि मैं उर्दू फार्सी सीखनू लेकिन वह मेरे वस्की नहीं थी मैंने जब एक दिन मौल्वी साब को देखा तो बस दुसरे दिन में चा संस्कृत भी पढ़ना चाहती थी पर वह ये पहले उर्दू और फार्सी सीखना चाहती थी लेकिन उनके लिए ये सिखना उनके वस्में नहीं था तो मैंने उन्होंने क्या क्या कि एक दिन मौल्वी साब को आता हुआ देखकर वह चार पाई के निज़े चिप जाती है तब पंडित ची आये संस्कृत पढ़ाने और फिर तब संस्कृत पढ़ाने के लिए पंडित ची को बुलाया गया मा थोड़ी संस्कृत जानती थी गीता में उन्हें विशेश रूची थी पुचापाट के समय में भी बेट जाती थी और संस्कृत सुनती थी कि पंडित उन्हें संस्कूरूट पढ़ाने के लिए आते थे और उनकी मा भी थोड़ा ज्यादा संस्कूरूट जानती थी तो गीता में उन्हें विशेश रूची थी तो पुचापाट के समय वह भी बेड़ जाती थी उसके उपरांथ उन्होंने मिशन स्कूल में रख दिया मुझको कि उसके बाद उन्हें मिशन स्कूल में पढ़ने के लिए रख दिया चाता है मिश्ण स्कूल में वातावरण दूसरा था कि वहां का वातावरण दूसरा था प्रातना दूसरी थी मेरा मन नहीं लगा वहां जाना बंद कर दिया जाने में प्रोने दोने लगी कि वहां का वातावरण अलग था तो वहां की प्रातना ये भी अलग थी तो उनका मन वहां पर पांचवे दर्जे में भरती हुई यहां का वातावरान बहुत अच्छा था उस समय हिंदू लड़किया भी थी इसाई लड़किया भी थी हम लोगों का एक ही मेस था उस मेस में प्यास तक नहीं बनता था कि वहां पर उन्हें स्कूल में अच्छा नहीं लगता है तो उन्हे कास्टरवे फोलज में रख देया चाता है और वहां का वातावरान बहुत ही अच्छा था वहां पर हिंदू लड़किया भी थी इसाई लड़किया भी थी तो वो सब साथ में ही रहती थी वहाँ छात्रावास के हर एक कमरे में हम चार छात्राएं रहती थी वहाँ रहने के लिए चो छात्रावास है वहाँ एक कमरे में चार लड़कियों को रहना होता था तो वहाँ वो चार लड़किया रहती थी उनमें पहली ही साथिन सुबद्रा कुमारी मिली कि उनमें से उन्हें वहाँ पर सुगद्रा कुमारी ची मिलती है और साथवे दर्चे में वे मुझ से दो साल सिन्यर थी और वो उनसे दो साल बड़ी थी सिन्यर थी यानि दो साल सिन्यर थी वे कविता लिखती थी और में भी बज़पन से तूख मिलाती आये थी कि सुगद्रा कुमारी जो थी वो कविताय लिखती थी और यह जो लेखी का है हमारी मा देवी वर्मा वो भी बचपन से ही एसे तुक मिलाती आई थी एसे लिखने में बचपन में मा लिखती थी पद भी गाती थी कि बचपन में वो छोटी थी तब उनकी मा भी लिखती थी और पद भी गाती थी मीरा के पद विशेश रूप से गाती थी सवेरे जाकिये कृपा नेदान पंची बन बोले यही सुना जाता था प्रभाती गाती थी प्रभाती यानि की सवेरे जो गाया जाता है वो गित सामको मिरा का कोई पद गाती थी और सामको भी उनकी जो माताजी है वो कोई पद गाती थी सुन सुनकर मेने भी व्रज भासा में लिखना आरंग गया कि एसा अपनी महा से सुन सुनकर ये जो हमारी लेखीका है उन्होंने भी व्रज भासा में लिखना आरंग गया यहां कर देखा कि सुबद्रा कुमारी जी खड़ी बोली में लिखती है, यहां कर उन्हें क्या देखने को मिलता है कि यह जो सुबद्रा कुमारी जी है वो खड़ी बोली में लिखती है, मैं भी वेसा ही लिखने लगी, कि यह लेखिका भी इसकी तरह ही लिखने लगी, लेकि एक दिन उन्होंने कहा महादेवी तुम कविता लिखती हो एक दिन महादेवी जी उन्हें पुछती है कि क्या तुम कविता लिखती हो तो मैंने डर के मारे कहा नहीं कि डर के मारे उन्होंने मना कर दिया अंत में उन्होंने मेरी डेश्क की किताबों की तलासी ली और बहुत सा निकल पड़ा उसमें से कि तब सुबद्रा कुमारी जी उन्होंने जो रखी थी किताबे तो उनकी तलासी लेती है और उन्होंने से बहुत सारा कुछ निकल पड़ता है तब जैसे किसी अपरादी को पकरते हैं एसे उन्होंने एक हाथ में काघच लिया और एक हाथ से मुझको पकड़ा और पूरे होस्टेल में दिखा आई कि ये कविता लिखती है और फिर उन्होंने जो लिखा था वो सब सुबद्रा कुमारी के हाथ में आ गया और उनको हाथ पकड़ कर लेकर गई और सबको बता दिया कि ये कविता लिखती है फिर हम दोनों की मित्रता हो गई क्राश्टवेट में एक पेड की डाल नीची थी उस डाल पर हम लोग बेट जाते थे जब और लड़कया खेलती थी तब हम लोग तूप मिलाते थी उस समय एक पत्री का निकलती थी स्त्री दरपन उसी में भेज देते थी कि ये लोग जब सब लड़कया खेलती होती है तब ये दोनों लिखती है और उस समय पत्री का निकलती थी स्त्री दरपन उसमें वो अपनी जो कविता होती है वो भेज देती थी अपनी दुख बंदी छब भी चाती थी फिर यहां कवी सम्मेलन होने लगे तो हम लोग भी उनमें जाने लगे हिंदी का उस समय प्रचार प्रसार था कि ये लोग उसके बार क्या करती है कि वो कवी सम्मेलन चो होते थे उसमें भी जाने लगते थी और हिंदी का उस समय प्रचार प्रसार था में सन 1917 में यहां आई थी उसके उपरांट गांधी जी का सत्याग्र आरम हो गया और आनन्भवन स्वतंत्र था के संगर्ष का केंद्र हो गया कि उस समय क्या हुआ था कि उसके उपरांत यहां पर गांधी जी का सत्या ग्रह जो था वो भी आरंब हो चुका था और स्वतंत्र था के संगर्ष का केंद्र आनन्दवन बन गया था जहां तहां हिंदी का भी प्रचार चलता था कवी समयलन होते थे तो क्राष्टेवेट से मेडम हमको साथ लेकर चाते थी कि कवी समयलन जब होते थे तो इन दोनों को उनकी जो मेडम थी वो उनके साथ लेकर चाती थी हम कविता सुनाते थे कि ये लोग वहाँ पर जाकर उसके बाद कविता सुनाते थे कभी हर्योजी के अध्यक्स होते थे कि वहाँ पर समयलनों में प्रतिश्टित लोगों को बुलाया जाता था तो इसमें कभी हर्योजी होते थे इसके अध्यक्स तो कभी स्रिधर पाठक हो कभी कोई होता था कभ हमारा नाम पुकारा जाए बेचेनी से सुनते रहते थे कि कभी कोई रतनाकार भी होता है कभी कोई होता है तो इस तरह से वहां पर जाती थी तो पता नहीं कभ उन लोगों का नाम पुकारा जाए और उन्हें वहां पर जाके कभीता सुनानी पड़ती थ मुझे को प्राया प्रथम पूरसकार मिलता था कि यहां पर लेखीका उन्हें प्रथम पूरसकार मिलता था सो से कम पदक नहीं मिले होंगे उसमें कि उन्हें ऐसे कविटा सुनाने पर सो से कम पदक नहीं होंगे उन्हें जो पुरस्कार में मिले थे एक बार के घटना याद आती है कि एक कविता पर मुझे चांदी का एक कटोरा मिला लेखी का याँ पर लिखती है कि एक बार के घटना उन्हें याद आती है और उन्होंने एक कविता सुनाई थी तो वहाँ पर उन्हें एक चांदी का कटोरा मिला था बड़ा नक्कासिदार सुन्दर उस दिन सुबद्रा नहीं गई थी कि उस दिन सुबद्रा कुमारी उनके साथ नहीं थी जिस दिन उन्हें ये एक चांदी का कटोरा मिला था और वह बड़ा नक्का सिधार यानि कि उसमें अच्छे सी डिजैन बनाई गई थी और सुन्दर था उस दिन सुबद्रा नहीं गई थी, सुबद्रा प्राय हर नहीं जाती थी कि सुबद्रा कभी-कभी वहाँ पर नहीं जाती थी, कभी सम्मेलन में मैंने उनसे आकर कहा, देखो यह मिला, कि आने के बाद वह कटोरा दिखाती है और यह मिला इसा कहती है, सुबद्रा नहीं कहा, ठीक है, अब तुम एक दिन खिर बनाओ और मुझको इस कटोरों में खिलाओ कि सुबद्रा क्या कहती है कि अच्छा है तुम एक दिन खिर बनाओ और मुझे इस कटोरों में खिलाना उसी बीच आनन्धवन में बापु आई कि तभी वहाँ पर एक दिन आनन्धवन में बापु आने कि हमारे गांधी जी थे वो आते हैं, हम लोग तब अपने चेब खर्च में से हमेशा एक एक दो दो आने देश के लिए बचाते थे, कि उस समय ये लोग क्या करती थी, कि अपना जो चेब खर्च होता है, अपने जो खर्ची होती है, उसमें से एक एक या दो दो रुपया देश इसके लिए बचाती थी, और जब बापु आते थे तो वह पैसा उन्हें देदेते थे, कि जब भी बापु आते थे तब वह पैसे उन्हें देदेती थी, उस दिन जब बापु के पास में गई तो अपना कटोरा भी लेती गई, मैंने निकल कर बापु को देखाया, मैंने कहा कविता सुनाने पर मुझको यह कटोरा मिला है करने लगे अच्छा दिखा तो मुझको कि वो कटोरा दिखाती है और बापू उन्हें देखने के लिए मांगते है मैंने कटोरा उनकी और बढ़ा दिया और उसे हाथ में लेकर बोले तु देती है इससे कि बापू को दिखाया तो बापू उसे हाथ में लेकर देखते है और वो क्या पुछते कि तु यह कटोरा मुझे देती है अब मैं क्या कहती मैंने दे दिया और लोट आई कि अब वो मना तो नहीं कर पाती तो उन्होंने वो दे दिया वहां से लोटाती है दुख यह हुआ कि कटोरा लेकर कहते कविता क्या है कि उन्होंने कटोरा ले लिया उसका दुख नहीं हुआ पर कटोरा भी ले लिया पर उन्हें कौन सी कविता गाई या बताई वो उन्होंने नहीं पूछा उस बात का दुख उन्हें हुआ पर कविता सुनाने को उन्होंने नहीं कहा लोटकर अब मैंने सुबद राजी से कहा कि कटोरा तो चला गया सुबद राजी ने कहा और जाओ दिखाने फिर बोली देखो भई खीर तुमको बनानी होगी अब तुम चाहे पितल की कटोरी में खिलाओ या फिर चाहे फूल के कटोरों में फिर भी मुझे मन ही मन प्रसंता हो रही थी कि पूरसकार में मिला अपना कटोरा मेने बापू को दे दिया कि वो वहाँ से लोटने के बाद सुबद राजी को बताते ही कि कटोरा तो बापू ने ले लिया तो वो कहती है सुबद रागो कि तुम बले ही कटोरा गया है पड़ेगी चाहे फिर वो तुम चादी में खिला हो या पितल में, फर मुझे खिर तो तुम्हें खिलाने ही पड़ेगी, पर या पर लेखीका को प्रसंदता इस बात की हो रही थी, कि उन्हें पुरस्कार में मिला हुआ जो कटुरा है, वो बापु को दे दिया था उन्होंन सुबद्रा ची शात्रावास छोड़ कर चली गई तब उनकी जगह एक मराठी लड़की जेबुन निसा हमारे कमरे में आकर रही कि वो कोलापुर से आई थी और यह लेखिका का बहुत सारा काम भी वो कर देती थी वो मेरी डेस्क साब कर देती थी किताबे ठीक से रख देती थी और इस तरह मुझे कविता के लिए कुछ और अवकास मिल जाता था कि वो बहुत सारा उनका काम कर देती थी तो लेखिका को कविता लिखने के लिए और भी समय मिल जाता था जेबुन मराठी सब्दों से मिली जूली हिंदी बोलती थी कि इनकी भासा मराठी थी तो हिंदी भी मिली जूली बोलती थी मैं भी उससे कुछ-कुछ मराठा सिखने लगी थी वहाँ एक उस्तानी जी थी जिनत बेगम जेबुन जब इकड़े तिकड़े या लोकर-लोकर जैसे मराठी सब्दों को मिला कर कुछ कहती तो उस्तानी जी से टोके बिना नो रहा जाता था वहाँ देशी कोवा मराठी बोली चेबुन कहती थी नहीं उस्तानी जी यह मराठी कोवा मराठी बोलता है चेबुन मराठी महिलाओ की तरह किनारीदार साडी और वेस्ता ही ब्लावुस पहनती थी कहती थी हम मराठी हो तो मराठी बोलेंगे उस समय यह देखा मेने की साम्प्रदाइकता नहीं थी जो अवत की लड़किया थी वे आपस में अवधी बोलती थी बुंदेल खंकी आती थी वे बुंदेली में बोलती थी कि लेखिका ने वहाँ पर देखा कि यहाँ पर कोई भी साम्प्रदाइकता नहीं थी जो भी लड़किया जहां से भी आती थी वहां की जो उनकी बोली होती है उसी भासा में वो बोलती थी कोई अंतर नहीं आता था और हम पड़ते हिंदी थे कि सब को भासा को लेकर कोई भी अंतर नहीं आता था और ये लोग क्या पड़ते थे हिंदी उर्दू भी हमको पढ़ाई जाती थी पर अपस में हम अपनी भासा में ही बोलती थी कि वहाँ पर हिंदी भी पढ़ाई जाती थी फिर भी उर्दू भी पढ़ाई जाती थी पर आपस में ये लोग जब बाते करती होती है तो वो अपनी भासा ही बोलती थी यह बहुत बड़ भी विवात नहीं होता था मैं जब विद्या पीठाई तब तक मेरे बच्पन का वही क्रम चला जो आज तक चलता आ रहा है कभी कभी बच्पन के संस्कार एसे होते हैं कि हम बड़े हो जाते हैं तब तक चलते हैं बच्पन का एक और भी संस्कार था कि हम जहां रहते थे वहा जवारा के नवाब रहते थे, उनकी नवाबी छिन गई थी, वे बिचारे एक बंगले में रहते थे, उसी कमपाउन में हम लोग रहते थे, बेगम सहिबा कहती थी हमको ताई कहो, हम लोग उनको ताई सहिबा कहते थे, उनके बच्चे हमारी मा को चची जान कहते थे, हमारे ज चाहिए राखी के दिन सवेरे से उसको पानी भी नहीं देती थी कहती थी राखी के दिन बेहने राखी बांदे बांज जाए तब तक कोई भाई को निरहार रहना चाहिए यानि कि कुछ खाना पिना नहीं चाहिए बार-बार कहलाती थी, भाई भूखा बेठा है राखी बंदवाने के लिए, फिर हम लोग जाते थे, हमको लहरीया कुछ मिलते थे, इसी तरह मुराम में हरे कपड़े उनके बनते थे, तो हमारे भी बनते थे, फिर एक हमारा छोटा भाई हुआ, वहाँ तो ताईस आई बाने पिता जैसे कहा, देवर साहिब से कहो, वो मेरा नेक ठीक करके रखे, मैं साम को आऊंगी, वे कपड़े वपड़े लेकर आई, हमारी मा को वे दुलहिन कहती थी, कहने लगी दुलहन, चिनके ताई चाची नहीं होते है, वो अपनी मा की कपड़े पहनते है नहीं तो 6 मेहने तक चाची ताई पहनाती है, मैं इस बच्चे के लिए कपड़े लाई हूँ, यहां बड़ा सुन्दर है, मैं अपनी तरफ से इसका नाम मनमोहन रखती हूँ वही प्रोफेसर मनमोहन वर्मा आगे चलकर जमु युनिवरसिटी के वाईस चांसेलर रहे। कि जिस बच्चे ने जन में लिया था उसका नाम मनमुहन रखा था तो वही लर्का आगे जाकर एक प्रोफेसर मनमुहन वर्मा जो आगे चलकर जम्मु युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे थे गोरफपूर युनिवर्सिटी के भी रहे कहने का दात पर है कि मेरे छोटे भाई का नाम वही चला जो ताई साहिबा ने दिया उनके यहां भी हिंदी चलती थी उर्दू भी चलती थी यो यो अपने घर में वे अवदी बोलते थे वातावरण एसा था उस समय कि हम लोग तो उन सब को यहां पर बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने लिखा है साया द्वस अपना सत्थ हो जाता तो भारत की कथा कुछ और होती कि यह सब जो बाते उन्होंने लिखी जो अगर वो सब सच हो जाती तो क्या होता कि जो भी सपना देखा था वो सच हो जाता तो कि काने अपने जीवन के अनुभव उनकी स्नूति के द्वारा यहां पर यह हमें लिख कर बताया है तो यहां पर यह पार्ट कुरा होता है तुम्हें यह पार्ट अच्छे से पढ़ना है सब्दके अर्थ लिखने है और प्रश्न के उत्तर भी लिखने है झाल अच्छे से अथे लिखने हैं अड़िखने।